आपने मुझे सदन में बोलने का मौका दिया, इसका मैं बहुत-बहुत अभारी हूँ, धन्यवाद। कल प्रधान मंत्री जी ने अपने भाशन में विपक्ष के बारे में बोला था, कि विपक्ष अंदोलन की बात कर रहा है, मगर जो क्रिशिक आनून है, उनके कॉंटेंट के बारे में और उनके इंटेंट के बारे में विपक्ष नहीं बोल रहा है, तो मैंने सोचा आज प्रधान मंत्री जी को खुश करें, खुश करें, और जो तीन किसान के बिल हैं, खेती के बिल हैं, उनके कॉंटेंट का और इंटेंट का बात करें, हाँ, बजट पर बोलेंगे, बजट पर बोलेंगे, आप शान्त हो जाएए, फिर, किसान का मुद्दा भी बजट का मुद्दा है, आप उनका अगर कीजिए, तो बात है, कि इन तीन कानूनों का कॉंटेंट और इंटेंट क्या है, तो पहले कानून का कॉंटेंट, कोई भी व्यक्टी, तो पहले कानून का कॉंटेंट क्या है, कि कोई भी व्यक्टी, देश में कहीं भी, कितना भी आनाज, सबजी फल खरीद सकता है, जितना भी खरीदना चाहता है, खरीद सकता है, तो अगर अगर खरीदी देश में अनलिमिटेट खरीदी होगी, तो मंडी में कौन जाएगा, मंडी में कौन जाके खरीदेगा, तो पहले कानून का कॉंटेंट, मंडी को खतम करने का है, इसका लख्ष मंडी को खतम करने का है, दूसरे कानून का कॉंटेंट, दूसरे कानून का कॉंटेंट क्या है, कि बड़े से बड़े उज्योग पती, जितना भी अनाज, जितना भी फल, जितनी भी सबजी स्टॉर करना चाहते हैं, वो स्कॉर कर सकते हैं, कोई लिमिट नहीं, जितना वो होट करना चाहते हैं, कर सकते हैं, दूसरे कानून का कॉंटेंट, एसेंशल कॉमोडिटीज आक्ट को खतम करने का, दूसरे कानून का कॉंटेंट, जमा खोरी को अनलिमिट तरीके से हिंदुस्तान में चालू करने का, अब तीसरा भी कानून है, तीसरा कानून का कॉंटेंट, तीसरा कानून का कॉंटेंट, जब एक किसान हिंदुस्तान के सबसे बड़े उद्योपती के सामने जाकर, अपने अनाज के लिए, अपने सब्जी के लिए, अपने फल के लिए सही दाम मंगे, तो उसे अदालत में नहीं जाने दिया जाएगा, तीसरे कानून का कॉंटेंट, आपको याद होगा, पिके-णिज़ इस सब्सक्राद, पिके-णिज़ प्रान असमान, जोल्बर को याद परिके-णिज़ नाच का, पिकर सर आप बजट प्रामिली प्लानिंग का आप बजट पर बात करें अब जब आप सालों पहले सालों पहले फ्रामिली प्लानिंग का एक नाना था आपको याद होगा हम दो हमारे दो अब मैं intent की बात करता हूँ कानून के intent की बात आज यह हो रहा है? जैसे कorona दोसरे रूप में आता है वैसे ही ये नारा दोसरे रूप में आया है आज इस देश को चार लोग चलाते हैं आप बज़ट पर चर्चा करने बज़ट पर बज़ट पर आ रहा हूं चार लोग चलाते हैं हम दो और हमारे दो जैसे उस टाइम उस टाइम नाम सब जानते हैं हम दो हमारे जो यद्य कि इसकी सर्कार है हम दो हमारे कानून का इंटेंट बताता हूं पहले कानून का इंटेंट कि हमारे दो मित्रों में से एक जो सबसे बड़ा मित्र है उसको पूरे हिंदुस्तान के अनाज, भल और सब्दी को भेचने का दिकार ये है पहले पहले कानून का इंटेंट नुक्सान किसका होगा, नुक्सान ठेलेवालों का होगा, नुक्सान छोते भी अपारियों का होगा नुक्साइन जो लोग मंडी में काम करते हैं लाखों लोग उनका होगा अब चलिए दूसरे कानून की इंटेंस की बात करते हैं दूसरा कानून का इंटेंस दूसरे मित्र की मदद करने का है दूसरे मित्र को पूरे देश में अनाज वल और स्थिक्राइब की मनोपली में जाए है आज दूसरा मित्र चालिज प्रतिक्षाज हिंदुस्तान का अनाज अपने स्टाइलों में रखता है यह कॉंग्रेस पार्टी पेड़ग नहीं है यह सदन है अगर बज़य अबेट अस्टाइलों में रखेगा यह वह यह शबाब है यह कहते हैं प्रधान मंत्री पर चर्शा है प्रजाल मंत्री कहते हैं कि मैंने आप्शन दिया है हां आपने और संडिया है पहला ऑप्शन भूख दूसरा ऑप्शन जारी पिसरा आटब अच्ञार ये तीनु आपने दिये हैं अब देखिए मामला क्या है मामला ये है कि हिंदुस्तान का सबसे बड़ा बिजनस सबसे बड़ा वियतार एग्रिकल्चर का है चालिस प्रतिशद आबादी इससे जीती है चालिस लाज करोर रुपे का धंडा है इसमें किसानों को फाइदा मिलता है तो तो दूसरे कानून का थोड़ा मैं इंतेंट समझा रहो है कि दूशरे कानून का इंटेंट है पानी दो पानी घर जा एम पानी दो दो अजी STAR भी उत्विस्ति को आप पूरे देश के अनाज की शौरिंगी मनोपली दे जो और जब किसान अपने अनाज के लिए साही दाम मांगने जाएगा, तो जिसके पास सोरिज की मनौपली होगी, वो मार्केट में अनाज डालेगा और किसान से कम से कम पैसे में खरीब करेगा. और जब वही किसान से कंजूमर बनके अपने ही माल खरीबने जाएगा, तो वही व्यक्ति अपने गोडाउन से अपने जब पजच में तर्चा है सर, रास्टा भी अभी वाज़ण पे आपना सर्चा समात कर दी, परस्ता उपास करके रास्तिजी को भेज दिया, अब उसी पे कि इस बेच के जो रीड की हटी है किसान मजदूर चोटे दुकानगार वियापारी उज रीड की हटी को फोड़ के तुक्रेक तुक्रेक करके जो मिट्रों को जे दू कि अगुटे फियुट था गुटे नुटे जो इस बेच्च बेर रुटे को तुक्रेक तुक्रेक को जो रख पिदेट रुटे प्रश प्रशश्ड ओिदरी टुटे का प्रशबा प्रशच की है इसी हमाई प्रच बाज़ घे लिए बाज़ भी कि राज़ भी विल्ट ने रहें विडिवाई लाज़ प्रफ लाज़ लुग था इस प्रफ राज़ अबज़ खरिफ बज़ा टीज़गा बेद बाज़ प्रफ लेंगत अब्गर्फ लुग है विड़ी लुग टेटीज़ पर आपको बिस्त विखते हैं इसको अधनी करना है इसको पूर्ने जाएगी जलिए आप बोलने दे रहे जाएगा आपने माइक बंद कर दिया तर आपने जाएगी आपको बिस्त बंद कर दिया आप लिए डीडिये आपको पूम बतारें cognitive facing अधि रचयंडी ःजिह 707 प्रव्ड कर देजस प्रफ एंग प्रफ ढख ब्रफिस से कर्योंा थेर व्र अन्यु वन पर एंग टिक्षण एंग रूगर तो टीजह एंग शुड फिर्पर दुट इस लिए थे अपर गया तूज तो अप तेज़ फिडिए मुटेछ टीज अजिए लुट इंगा टीजए के इसका इसका आटिश जो पर टिसका आगने उतिसका और टिसके सबस्वाइब्स फांट Mär sixty करेक्वरी तो आई क्वाज के शीखरें दجट में तब गई टो बाट久 अच आए तुछ नहीं 제가 कि वीजर करना है लुए कुर बाहुं कि वीज़ 2 श्रुटी के लुएार टकी लिए निएपर इनुट लिए अधैनो मान। obec र tässä लुए ररें शैघनल स्कbane सब पर, सब पर जिवाली परने सब तर रहा है सब पर, आप पोई टोई त्लेप आप ये क्लनी ही था गया क्लनी ही था क्यां प्रिजिंग है एक वाने मंत्री भाग रहे हैं रूपक ढूल रहे हैं अगरें रोल पो पर रहे हैं अभी तो गोलने ही फिलाट है जाज आप इस अब तो गोलने ही पांच मेंने जाज यह तो हम दो हमारे दो तो आसको याद होगा वो फोतो होती थी चार हम दो हमारे दो क्यूब पे छेहरे थे सुन। छुन। चेहरे मोटे मोटे चेहरे हम दो हमारे दो फिर इससे होगा क्या जब ये कानून लागू होंगे तो जो इस देश के किसान है इस देश के मजदूर है छोटे वियापारी है इनका धंदा बंद हो जाएगा इन में से किसानों की खेट चली जाएगी किसान को सही दाम नहीं मिलेगा छोटे दुकानदारों की दुकान बंद हो जाएगी और सिरफ सिरफ दो लोग हम और हमारे हम दो और हमारे दो इस देश को चलाएंगे हिंदुस्तान का food security का system है वो नश हो जाएगा और पहली बार सालों बाद एक बार फिर पहली बार हिंदुस्तान के लोगों को भूख से मरना पड़ेगा रूरल एकानोमी नश हो जाएगी और ये देश रोजगार नहीं पैदा कर पाएगा ये नहीं चीज़ नहीं है ये आप मत सोचिए कि ये निया अटेम्ट पहला अटेम्ट पहला नहीं है ये काम प्रधान मंत्री ने हम दो हमारे दो के लिए पहले नोट बंदी में शुरू किया था पहली चोट नोट बंदी थी आइडिया किया था गरीबों से किसानों से मज़दूरों से उनका पैसा लो बैंक में डालो और हम दो हमारे दो के जेम में डालो माल मीडियम सेक्टर को खतम कर दिया किसानों को बरबाद कर दिया वहाँ नहीं रुके फिर गए जी एस टी जबबर्सिंग टैक्स परच अलग अलग टैक्स और फिर से उन्ही विचारों पर आक्रमन उन्ही किसानों पर उन्ही मज़ूरों पर उन्ही व्यापारियों पर आक्रमन फिर करोना आता है करोना के सम्ए मज़ूर चिला चिला के कहते हैं हमें बश का टिकेट दे दी जिए हमें ट्रेन का टिकेट दे दी जिए नहीं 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 तुम्हें नहीं मिलेगा तुम पेडल घर जाओगे बाद मानेज सदस्य शुख जरूर हो गाज का तुझी को टैस करूछाए है मानेज सदस्य से और इधर आगड़ा कर रहा हूं मानेज सदस्य आज बजट पर चर्चा है कर दो चलाओ कि मैं आ रहा हूं सर बजट पे तर में आ रहा हूं बजट पे मैं सर पांच मिनट में बजट पे आ रहा हूं मैं फाउंडेशन लगा रहा हूं अभी फाउंडेशन तो पहले नोटबंदी फिर जीएस्टी फिर करोना के समय उन्हीं चार पांच दस लोगों को पूरा पूरा सर्जा माँ दस लाग सरोर मिते हैं जो भी आप सर्जा माँ मगर हुआ क्या हिंदुस्तान हिंदुस्तान का रोजगार का जो सिस्टम है जो स्मॉल और मीडियम इंडिस्ट्री है वो खतम हो गई आज ये देश रोजगार नहीं पैदा कर सकता है और आज नहीं कल भी ये देश रोजगार नहीं पैदा कर पाएगा क्यूंकि आपने इस देश की रीड की हड़ी तोड़ दी है और चेसान की मज़दूर की छोटे दुकांदार की स्मॉल मीडियम बिजनेस की रीर की हड़ी तोड़ दी है मगर ये मत समझ्ये लिए कि एक किसानों का अंदोलन है कि एक किसानों का अंदोलन नहीं है आपको बात अभी समझ नहीं आई है ये देश का अंदोलन है और ये किसान सिर्फ रास्ता दिखा रहा है किसान अंदेरे में तॉर्च दिखा रहा है और एक अवाज से ये पूरा देश उतने वाला है पूरा देश एक अवाज से हम दो हमारे दो के खिलाफ उतने जा रहा है और ये याद रखिए मैं कह रहा हूं लिक के लिए ले लीजिए आप सोचते हो कि हिंदुस्तान के किसान को मजदूर को छोटे दुकानदार को अपने पैशे से अपने धन से परे कर सकते हो ये आप सोचते हो आप ये सोचते हो आप लिक के ले लो मुझसे किसान एक इंच पीछे नहीं हटने वाला है किसान आपको हटा देगा मजदूर आपको हटा देगा छोटा दुकानदार आपको हटा देगा मगर वो पीछे एक इंच नहीं हटने वाला आपको कानून वापिस लेना ही पड़ेगा आप बात करते हैं बजट की जब बजट पर बात चीछ करने का की बात उठी थी प्रेजिडेंट अड्रेस पर बात करने की बात उठी थी तो हमने कहा था विपस्ट ने कहा था हमें किसानों के आदर करने के लिए किसानों के सब्जेक्ट पर अकेला बोलने दीजिए एक साथ हम सब मिलके किसानों के मुद्बे पर बोलेंगे स्पीकर सर ने सरकार से पूछा और सरकार ने कहा नहीं किसानों के मुद्धे पार चर्चा नहीं होगी बजट पे होगी और प्रेसिडेंट अड्रेस पे होगी अलग चर्चा किसान के मुद्धे पे नहीं हो सकती तो प्रोटेस्ट में मैं कह रहा हूँ मैं बजेट पे आज यहां टिपनी नहीं करने वाला हूँ मैं आज सिरत किसान के मुद्वे पे बोलूँगा और उसके बाद मैं अपना मूठ चुप कर दूँगा अंत में मैं कहना चाहता हूँ कि जो दो सो किसान शहीद हुए उनकी इन लोगों ने उनको इन लोगों ने श्रदांजली नहीं दी मैं सब सांसर्दों से कहना चाहता हूँ मैं अपने भाशन के बाद दो मिनट शहीदों के लिए मौन रहूंगा आप मेरे साथ सरे हो जाएए धन्यवाद भूंगों मरियो मानने सदस्य गन, मानने सदस्य गन, मानने सदस्य गन, प्लेज बेठे, बेठे, बेठे मिनिट, बेठे, बेठे मानने, प्लेज बेठे, मानने सदस्य गन, इस सदन को चलाने की जिम्मेदारी आपने मुझे दिये, और को भी मानने सदस्य कहेगा मैं आज,